Hello students and welcome to Roshi's Education Point. आज हम बात करेंगे मोहक हिंदी व्याकरन टेक्स्ट बुक की Class 3, Part 4, Part का नाम है शब्द और वाक्य. बच्चों, आपने अब तक भाशा, वर्ण, वर्ण माला एवं मात्राओं के बारे में पढ़ा है. क्या आप जानते हैं कि दो या दो से अधिक वर्णों के मेल से शब्द बनता है? शब्द वही होते हैं जिनका कोई न कोई अर्थ होता है. अतहा, शब्द सार्तक द्वनियों के मेल से बनते हैं, सार्तक शब्द अपना विशेश अर्थ प्रकट करते हैं. अब हमने वर्ण और वर्ण में लगने वाली मात्राएं तो पड़ ली हैं, अब इनहीं वर्णों से मिलकर जो शब्द बनते हैं, शब्द कभ कहलाएंगे जब उनका कोई अर्थ होता है, कोई विशेश अर्थ अगर होगा, तभी वो आपके शब्द कहलाएंगे, वर्णा नह कहलाएंगे परी भाषा देख लेते हैं दो या दो से अधिक वर्णों के सार्थक मेल को शब्द कहते हैं जिनका कोई ना कोई अर्थ होता है दो या दो से जादा वर्ण जब एक साथ मिल जाते हैं और उनका कोई ना कोई अर्थ निकल कर आता है तब ही हम उन्हें शब्द कहे जैसे की गमला, भवन, सिपाही फिर आते हैं शब्दों के भेद अर्थ के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं अगर हम अर्थ के आधार पर देखेंगे तो शब्द कितने प्रकार के होते हैं? दो, एक को बोला जाता है सार्थक शब्द और एक को बोला जाता है निरर्थक शब्द सार्थक शब्द क्या होते है वर्णों के मेल से बने ऐसे शब्द जिनका कोई न कोई विशेश अर्थ होता है सार्थक शब्द कहलाते है अब वर्णों के मेल से ऐसे शब्द जो बन रहे हैं जिनका विशेश अर्थ निकल कर आ रहा है उनी को हमने क्या बोल दिया है सार्थक शब्द बोल दिया है जैसे की अंगूर, हाथी, साइकिर इनसे विशेश अर्थ का बोध होता है अतह ये सार्थक शब्द होते हैं विशेश हम किसी एक चीज के बारे में बात करें इनका कोई विशेश अर्थ निकल कर आए तब ही हम इन्हें सार्थक शब्द बोलेंगे फिर आते हैं निरर्थक शब्द वर्णों के मेल से बने ऐसे शब्द जिनका कोई अर्थ नहीं निकलता उन्हें निरर्थक शब्द कहते हैं जैसे रख, रकम, यगा, मरग, आदी ये ऐसे शब्द है जिनका कोई अर्थ नहीं निकल रहा दो से दो या दो से अधिक वर्ण तो इसमें जुड़े हुए है लेकिन फिर भी इनका कोई अर्थ नहीं निकल रहा है इसलिए हमने इनको क्या है निरर्थक शब्द का नाम दिया है अब हम बात करेंगे वाक्य की जिस प्रकार वर्णों के सार्थक मेल से शब्द बनते है उसी प्रकार शब्दों के सार्तक समूह से वाक्य बनते है जब दो या दो से अधिक वर्ण जुड़ते थे तो शब्द बनते थे अब जब दो या दो से अधिक शब्द जुड़ेंगे तो उससे क्या होगा हमारे वाक्य बन जाएंगे गोडे में मैदान दोड है रहाई अब यहाँ पर शब्द तो है खूब सारे शब्द का समूव भी है लेकिन इनका कोई अर्थ नहीं मिल रहा है उपर लिखा शब्द समूव वाक्य नहीं है क्योंकि इसमें शब्दों का सही स्थान पर प्रेयोग नहीं किया गया है परन्तु यदि यही वाक्य इस तरह लिखा जाए घोड़े मैदान में दौड रहे है यह शब्द समू सही वाक्य है क्योंकि इसमें सभी शब्द सही स्थान पर प्रेयोग किये गए है अतह इस शब्द समू से सार्थक अर्थ निकल रहा है तो ऐसे शब्द समू जिससे सार्थक अर्थ निकले हमें पूरा-पूरा अर्थ समझ में आए उन्ही को हम वाक्य बोलेंगे वरना उन्हें वाक्य नहीं बोलेंगे तो एक बार हम इसकी भी परिभाशा देख लेते हैं शब्दों का व्यवस्थित समूः जो किसी भाव या अर्थ को पूरी तरह प्रकट करता है वाक्य कहलाता है जो हम कहना चाहते हैं पूरा भाव या फिर पूरा अर्थ अगर वो प्रकट करे तो ऐसे व्यवस्थित समूः को ही हम लोग क्या बोलते हैं वाक्य बोल देते हैं तो ये था हमारा पूरा पार्थ अगर कुछ भी समझ में नहीं आया हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखेंगा थैंक यू सो मच